बिहार के सबसे बड़े अधिकारी मुख्यमंत्री नितीश कुमार के साथ हर वक्त मौझूद रहते हैं सरकार को सलाह देते हैं, सुरक्षा के घेरे में रहते हैं, लेकिन साइबर शिकारी के शिकार हो जाते हैं बिहार के मुख्य सचिप आमिर सुभानी साइबर फ्राइड के शिकार हो गए है उनके खाते से 90,000 रुपे उड़ाने की कोशिश की गई लेकिन बिहार आर्थिक अपराधिकाई फॉरण हरकत में आ गया और एक शक्स की ग्रफतारी भी हो गई है EOU के अधिकारी की माने तो मुख्य सचिप को जैसे ही संदे हुआ कि धोखा धड़ी करने वाले उनके बैंक खाते से 90,000 रुपे निकालने की कोशिश कर रहे हैं उन्होंने EOU को सुचित किया चुके EOU अधिकारी तुरंत हरकत में आ गया इसलिए धोखा धड़ी नहीं हो सकी ये मामला मुख्य सचिप आमिर सुभानी से जुड़ा था इसलिए राज्य सरकार की सभी अजंसियां हाई अलर्ट पड़ा गई और साइबर ठक को धरदब उचा गया सचिप के जिस एकाउंट में 90,000 रुपे थे उसे तुरंत ही सीज़ करा दिया गया पुलिस द्वारा अफराधी के नाम और उसकी पहचान का खुलासा नहीं किया गया है ऐसी उमीद की जा रही है कि पुलिस आने वाले समय में कोई बड़ा खुलासा कर सकती है साइबर ठकी के हर दिन कई मामले सामने आते हैं लेकिन अपराधियों तक पुलिस पहुँच नहीं पाती है चुकि ये मामला बिहार के सबसे बड़े अधिकारी से जुड़ा हुआ था इसलिए EOU की टीम ने भी तकाल एक्शन लिया और खाते से पैसे उड़ाने वाले चालसाज तक पहुँच गई जारखंट के जाम ताड़ा तो साइबर फ्रॉड के लिए पहले से बदनाम है और अब बिहार का नालंदा, नवादा और शेफपुरा जिला भी पीछे नहीं है 2022 में साइबर फ्रॉड मामले में नवादा में 66 और नालंदा में 55 गिरफ्तारी अगस्त महीने तक हुई थी आम आदमी हर रोज साइबर फ्रॉड के शिकार हो रहे हैं लेकिन मुख्य सचीव की तरह कम ही खुसनस्तीब होते हैं जिन्हें पैसे मिल पाते हैं पटना से सुजिज्जा की रिपोर्ट बिहार तक झाल प्रॉड के शिकार हो रहे हैं